तो मैं रस्ते से जा रहा था, भेल पूरी तो नहीं खा रहा था, लेकिन सड़नली मुझे अपने सामने एक पोर्टल दिखा, और तुम लोगों को तो पता ही है, कोई नई चीज दिखिए तो उसके अंदर तो जाना ही है हमको, छोड़ो यार मैं नहीं जा रहा, लेकिन जाना माइन क्राफ्ट इसकोवल डू, लोकी क्राफ्ट, अच्छा गाना गाइस, जितनी जल्दी हो सके हमको एक आईरन इंगट चाहिए, और जितनी जल्दी आईरन इंगट मिलेगा, उतनी जल्दी हम लोग यहाँ से निकल सकते हैं, आई मीन उसी समय निकल सकते हैं, कौन है यह लोकी क्राफ्ट की डर्ट में को बड़ी अच्छी लगी यहां पर हम लोग एक टैनिस कोड़ भी बना सकते हैं जानवारों पर थोड़ा अत्याचार करते हैं गाईज डिस्क्लेमर इस वीडियो में मेरे को जानवारों को नुकसान पहुंचाने का कोई मकसद नहीं है गाईज इसका तो हम लोग पॉर्क चॉप बनाकर खाएंगे अफसूस मुकेश बच नहीं सका मजाग बहुत हो गया आप थोरी सी वुट्स काट लेते हैं हम लोग जल्दी से भाई क्या प्लास्टिक की वुड है ये फूल भी बड़े सुन्दर है इसके लावा तो बिल्कुल खतरनाक ही लग रहा है क्राफ्टिंग टेबल को देखो एक बार तुम लोग क्या लकडी लग रही है विल्कुल लकडी है यह यार कोई बात नहीं काम चल जाएगा फिर बैट बनाने के लिए मैंने कुछ दस ग्यारा जानवर मार दिये तो बैट तो हम लोगों का बन चुका है अब तो हम लोगों को कोल भी मिल चुकी है और ये कोल कोल से ज्यादा बकरी की और सर्प्राइज हमारे पीछे यह आईरन ओर भूरे कोबल स्टोन्स भी ले लिए हमने फर्णेंस बनाते हैं और चल्दी से ले लेते आईरन इंगोर तो फर्णेंस बन गया अब इसके अंदर हम लोग डालते हैं आईरन ओर कोल और अब सो जाते हैं हम लोग के आईरन ओर अब बन चुकी है ओ फाइनली हम लोग रियल माइनक्राफ्ट में अब आ चुके हैं और अब इस पोर्टल को तो पुरा डिस्ट्रॉय कर देंगे I know वीडियो आने में बहुत ज्यादा समय लग गया कोई बात नहीं है अब रेगुलर रहूंगा ना मैं और जब तक लिए सब्सक्राइब कर दो और लाइक भी कर दो वीडियो को और मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए बाई